एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपकी अपनी channel MSA study talks पर। तो जैसा कि आप सभी को पता है, इस चैनल के माध्यम से झारखंड में नौकरी और शिक्षा से रिलेटेड हर एक जानकारी आप लोगों तक पहुंचाया जाता है। यहाँ पे एक लेटेस्ट अपडेट आ रही है झारखंड में हाई स्कूलों में शिक्षक नियुक्ति को लेकर, जो कि फाइनल होने के कगार पे है और आपको डिटेल्स में पूरी जानकारी बताएंगे। साथ ही ये जो नियमावली बनाई गई है, इसमें साइंस और सोशल साइंस के विषय में अब एक शिक्षक की नियुक्ति नियमावली बनाई गई है। तो चलिए आपको डिटेल्स में जानकारी देंगे क्या कुछ है। और आप लोगों से इतना ही रिक्वेस्ट रहेगा, इस तरह की जानकारी प्लीज़ अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिएगा। और अगर चैनल पर नए हैं या चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और झारखंड से जुड़े हुए तमाम अपडेट आपको ऐसे मिलता रहेगा। तो चलिए बात करेंगे आज झारखंड हाई स्कूलों में शिक्षक नियुक्ति नियमावली को लेकर, जो कि आज की लेटेस्ट अपडेट है। तो जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे अभी कि झारखंड के हाई स्कूलों में कोर्स कॉम्बिनेशन के आधार पर शिक्षकों की होगी बहाली। विषय कॉम्बिनेशंस में फिजिक्स और गणित के लिए एक ही शिक्षक, और इसकी कैबिनेट की मंजूरी के बाद संशोधित नियमावली हो जाएगी लागू। यानी जो संशोधित नियमावली बनाई गई है, ये संशोधित नियमावली अब झारखंड में विषय कॉम्बिनेशंस के आधार पर शिक्षक नियुक्ति नियमावली बन गई है। बस इसको कैबिनेट की मंजूरी लेना है और अगले कैबिनेट बैठक में हो सकता है इसके मंजूरी दे दे तो फिर झारखंड में हाई स्कूल शिक्षक नियुक्ति की प्रक्रिया जो है वो शुरू हो सकती है। लेकिन यहाँ पे जो अपडेट आ रही है कि पिछले जो हाई स्कूलों में शिक्षक नियुक्ति हुई थी, जो कि विषय यानी सब्जेक्ट कॉम्बिनेशंस के आधार पर, सेम यहाँ पे भी उसी तरह से होने जा रहा है। लेकिन इसमें एक चीज़ और, झारखंड के ही शिक्षण संस्थान से 10वीं और 12वीं इसमें भी अनिवार्य किया जा रहा है। ये संशोधित नियमावली में ये अपडेट आ रही है। साथ ही आपको बता दें, ऐसा नहीं है सिर्फ फिजिक्स और गणित के लिए, बल्कि केमिस्ट्री और बायोलॉजी के लिए भी एक ही शिक्षक होंगे। इसके अतिरिक्त सोशल साइंस में सिविक्स यानी कि पॉलिटिकल साइंस और हिस्ट्री के लिए भी एक ही शिक्षक, इस तरह की नियमावली बनाई जा रही है। जबकि भूगोल के लिए अलग एक शिक्षक होंगे, ये सिर्फ भूगोल के विषय में। और भी बाकी अपडेट है, तो चलिए एक एक करके आपको पढ़ पढ़ते हैं, उसके बाद आपको पूरी जानकारी बताते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए लाल घेरे के अंदर कि शिक्षा के स्तर पर सुधार कर बच्चों को बेहतर शिक्षा उपलब्ध कराने के लिए राज्य सरकार हर स्तर पर प्रयास कर रही है। वर्षों से हाई स्कूलों में रिक्त पड़े पदों को भरने के लिए सरकार की ओर से पहल तेज कर दी गई है। अब हाई स्कूलों में जल्द ही नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू होने जा रही है। ठीक है, तो यहाँ पे जो झारखंड में शिक्षक नियुक्ति प्रक्रिया है वो पूरी तरीके से तैयार है। आने वाले दिनों में कैबिनेट की मंजूरी के बाद ये संशोधित नियमावली जैसे लागू होगा, फिर शिक्षक नियुक्ति प्रक्रिया शुरू हो सकती है। और आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करूंगा, डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक है, ये हम इस स्क्रीनशॉट आपको वहाँ पे दे देंगे, ये न्यूज़पेपर कटिंग आपको वहाँ पे मिल जाएगा, तो प्लीज़ चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा। उसके बाद क्या अपडेट है देखिए, कि नियुक्ति नियमावली में बदलाव होने के साथ ही स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने हाई स्कूल शिक्षक नियुक्ति नियमावली को संशोधित तो कर लिया है। इस नियम नई नियमावली को कार्मिक, वित्त और विधि विभाग की सहमति भी मिल गई है। यानी वित्त, कार्मिक और विधि विभाग की तरफ से इसको पूरी तरीके से सहमति मिल गई है। संशोधित नियमावली में शिक्षकों की संख्या को लेकर बदलाव किया गया है। हालांकि जो बदलाव किया गया है उसमें अभी कैबिनेट की मंजूरी मिलना बाकी है। कैबिनेट की मंजूरी मिलने के साथ ही झारखंड में हाई स्कूल शिक्षक नियुक्ति नियमावली लागू हो जाएगी। इस नई नियमावली में अब विज्ञान और सोशल साइंस विषय के लिए अलग अलग शिक्षक नियुक्ति करने के बजाय विषयों का कॉम्बिनेशंस करके नियुक्ति की जाएंगी। हाई स्कूल में शिक्षक नियुक्ति के लिए पद भी सृजित किए गए हैं। विभाग से मिली जानकारी के अनुसार शिक्षा विषय कॉम्बिनेशंस में गणित और फिजिक्स के लिए एक ही शिक्षक, जबकि इसी तरह केमिस्ट्री और बायोलॉजी के लिए एक शिक्षक नियुक्त किए जाएंगे। सोशल साइंस की बात करें तो हिस्ट्री और सिविक्स के लिए एक ही शिक्षक नियुक्त किए जाएंगे, जबकि भूगोल विषय के लिए अलग से शिक्षक नियुक्ति की जाएगी। वहीं लैंग्वेज पेपर में भी तीन पद सृजित किए गए हैं। तो झारखंड में टोटल चौदह हज़ार शिक्षक हाई स्कूलों में बहाली होनी है। इसके अतिरिक्त जो नए पद सृजित किए गए हैं उनके हिसाब से अब मिलाकर संख्या लगभग पच्चीस हज़ार से ऊपर है। तो ऐसे में जितनी बहाली हाई झारखंड के हाई स्कूलों में होने जा रही है उसमें फिजिक्स और गणित के साथ साथ केमिस्ट्री और बायोलॉजी के सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन के आधार पर शिक्षक बहाली प्रक्रिया शुरू होगी। साथ ही सोशल साइंस के शिक्षक नियुक्ति में भी आपका हिस्ट्री और सिविक्स एंड पॉलिटिकल साइंस को एक साथ, बाकी भूगोल के लिए अलग और लैंग्वेज पेपर के लिए भी अलग से पद सृजित किए गए हैं। तो ये रहा आज का अपडेट। इसी तरह से हर एक अपडेट आप लोगों तक पहुंचाते रहेंगे। चैनल पर बने रहिएगा और वीडियो को छोटा सा लाइक कर दीजिएगा।